दोस्तों, नवोदय विद्यालय समिति के द्वारा जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी निकाली गई है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट टीचर की। कॉन्ट्रैक्ट टीचर मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, समझिए। देखिए, एक होता है परमानेंट जॉब, एक होता है कॉन्ट्रैक्चुअल। कॉन्ट्रैक्चुअल मतलब होता है कि एक सीमित समय के लिए आपको सिलेक्ट किया जाएगा और आप जो है जॉब करेंगे नवोदय विद्यालय में, और उसके बाद से ये लोग आपको हटा भी सकते हैं जब इनका कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाएगा तो, जब इनको परमानेंट एम्प्लॉय मिल जाएगा तो। लेकिन आपको यहाँ पे सैलरी अच्छी खासी मिलेगी और आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेगा, आपको एक्सपीरियंस मिलेगा, तो इस बेस पे आप जो है इसमें आवेदन दे सकते हैं। बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी निकल कर आया है जयपुर क्षेत्र से। जी हाँ दोस्तों, नवोदय विद्यालय समिति जयपुर क्षेत्र से यहाँ पे वैकेंसी निकल कर आ रही है। मैं आपको नोटिफिकेशन भी दिखाना चाहूंगा। यहाँ पे देखिए, नवोदय विद्यालय समिति शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार का स्वायत्त संगठन क्षेत्रीय कार्यालय जयपुर। यहाँ पे देखिए बताया गया संविदा आधार पर सत्र चौबीस पच्चीस के अंतर्गत अनंतिम रिक्तियों के सापेक्ष में शिक्षकों की अनुबंधन के लिए पैनल के निर्माण हेतु आवेदन पत्रों का निर्माण की सूचना यहाँ पे जारी किया गया है। और इसका देखेंगे तो ऑनलाइन आवेदन भी शुरू कर दिया गया। अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं सात जून तक। देखिए यहाँ पे दो वैकेंसी चल रही है, एक आपका जो है ना लखनऊ रीजन में चल रही है जिसका आवेदन जो है दो जून से लेकर दस जून तक चलने वाला है, और जयपुर रीजन जो मैं आपको बता रहा हूँ वो सत्ताईस मई से लेकर सात जून तक जो है इसका ऑनलाइन चलने वाला है। इसमें अगर हम बात करें नंबर ऑफ वैकेंसी की तो अलग अलग जो है पद वाइज वैकेंसी को बताया गया है और अलग अलग जो है शिक्षकों इनको चाहिए। जैसे यहाँ पे लिखा गया है नवोदय विद्यालय समिति क्षेत्रीय कार्यालय जयपुर के अंतर्गत राजस्थान, हरियाणा एवं दिल्ली के जवाहर नवोदय विद्यालयों में पीजीटी, टीजीटी, रचनात्मक शिक्षकों एवं टीजीटी कंप्यूटर साइंस के पदों के लिए योग्य उम्मीदवारों से अनुबंधन आधार पर सेवाएं प्राप्त करने हेतु ऑनलाइन आवेदन पोर्टल के माध्यम से आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। पात्रता मापदंड अधिक जानकारी के लिए आप जो है नवोदय विद्यालय जो जयपुर रीजन का आरओ जयपुर का जो Official Website है वहां पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ बताया गया कि सात जून तक ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से आप जो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। चौबीस मई को देखेंगे यहाँ पे जो इनका सिग्नेचर जो है आया हुआ है। और Official Website पे भी आप आएंगे, नवोदय विद्यालय जयपुर आप लिखेंगे ना तो जयपुर क्षेत्रीय जो विद्यालय है उसका जो है यहाँ पे वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इनका अलग अलग क्षेत्रीय जो है वेबसाइट है, जैसे एक मेन वेबसाइट है Navodaya dot G O V dot in, लेकिन इनका अलग अलग भी वेबसाइट है, जैसे जयपुर रीजन, इसके अलावा लखनऊ रीजन, बिहार में पटना रीजन, तो ऐसे इनका जो है अलग अलग रीजन वाइज भी वेबसाइट बना हुआ। तो ये रीजन का रीजनल का वेबसाइट मैंने खोल रखा हुआ है जयपुर क्षेत्र का। यहाँ देखिए ऑप्शन है click here for online application, आप इस पर क्लिक करेंगे तो इनका ऑनलाइन का पेज यहाँ देखिए ओपन हो जाएगा, यहीं से आपको फॉर्म को भरना है। दूसरा यहाँ पे एक ऑप्शन है आपका ये नोटिफिकेशन का, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो इनका जो है ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन मैंने आपको दिखाया वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो अभी मैं थोड़ा सा आपको नोटिफिकेशन के बारे में बताता हूँ, फिर मैं आपको जो यहाँ पे बताऊंगा और भी इंफॉर्मेशन। तो आप सात तारीख तक फॉर्म को भरेंगे। वेरिफिकेशन ऑफ एप्लीकेशन मतलब जब आप फॉर्म भर देंगे तो ये लोग वेरीफाई करेंगे आपके डॉक्यूमेंट्स को, आपको एप्लीकेशन को।
जो कि 10 जून तक चलेगा। और यहाँ पे मेरिट लिस्ट ये लोग जा, जारी करेंगे, corrected date and inviting objection, यानी आप अगर इन ऑब्जेक्शन करना चाहते हैं कि आपका मेरिट में नाम क्यों नहीं आया है तो आप 13 जून तक कर सकते हैं। Tentative schedule for online interview, आपका ऑनलाइन ही इंटरव्यू लिया जाएगा जो कि 14 जून से 18 जून तक यहाँ पे कंडक्ट हो जाएंगे। और फाइनल जो मेरिट तैयार होगा आफ्टर इंटरव्यू वो 20 जून को होगा, यानी इसमें कोई आपका रिटन एग्जाम नहीं होगा, सीधे आपका जो है इंटरव्यू के बेसिस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। कोई रिटन एग्जाम देने की आपको आवश्यकता नहीं है। और यहाँ पे आप देखेंगे नीचे में ये सब दिया गया कि किस किस पद पे जो है वैकेंसी निकाली, जैसे कि आप देखेंगे टीजीटी इंग्लिश, इसके अलावा TGT Hindi, math, science, social science, computer science. इसके अलावा जो है टीजीटी थर्ड लैंग्वेज में जैसे कन्नड़, मलयालम, तेलुगु, मराठी, गुजराती, उड़िया, पंजाबी, असामी। इसके अलावा टीजीटी आर्ट्स के टीचर चाहिए, music, physical education male female दोनों चाहिए इनको। इसके अलावा म्यूजिक लाइब्रेरियन की भी टीचर, टीचर मतलब लाइब्रेरियन की वैकेंसी है, Hindi, English, math, physics. PGT में आप देखेंगे तो पीजीटी में बहुत सारे सब्जेक्ट आपको देखने को मिलेंगे। इस प्रकार से आपको जो है देख रहे हैं ना 22 प्रकार के अलग अलग जो है पोस्ट यहाँ पे रखे गए हैं। अब सभी पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन है, तो आप पीजीटी के लिए फॉर्म भरेंगे तो आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन देखना होगा, उसके अकॉर्डिंग अलग अलग विषय वाइज होता है। फिर आपका कंप्यूटर साइंस के लिए क्या चाहिए, इसके अलावा आप देखेंगे तो यहाँ पे टीजीटी के लिए आपको क्या चाहिए। तो आप एक बार फॉर्म भरने से पहले आप क्वालिफिकेशन को जरूर चेक करेंगे। लैंग्वेज का टीचर बनना चाहते हैं तो आपको जो हिंदी एज ए सब्जेक्ट, अगर आप हिंदी से टीजीटी करना चाहते, मतलब टीजीटी टीचर बनना चाहते हैं तो आपको जो है हिंदी विषय से जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। इसके अलावा मैथ से, तो सबका यहाँ पे दिया गया है, बीएड चाहिए, सीटेट कौन सा क्वालिफाई चाहिए, तो सब यहाँ पे आपको दिया दिया गया है। आप एक बार जरूर जो है चेक करेंगे फॉर्म भरने से पहले। अब आइए समझते हैं कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है। यहाँ पे कुछ अपर एज लिमिट भी आपको दिया गया है और इसके अलावा वेटेज भी आपको मिलेगा अगर आपको पास एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है, इसके अलावा आपके पास जो है एक्सपीरियंस है तो उसके लिए अलग से आपको जो है मैक्सिमम वेटेज आपको यहाँ पे दिया जाएगा। तो भी आप यहाँ पे फिल करेंगे और सारी जानकारी को ध्यान में रखते हुए फिल करेंगे ना तो आपको अच्छा खासा परसेंटेज मिलेगा और आप मेरिट में जरूर शामिल होंगे, आपका जॉब यहाँ पे लग जाएगा। तो ये है फ्रेंड्स। अब आइए जानते हैं कैसे फॉर्म को भरना है। तो फॉर्म भरने के लिए इसका जो है ऑनलाइन का पोर्टल है जहां से आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ इंस्ट्रक्शन और इसका लिंक जो है आप इनके Official Website पे दिया गया है पहले ही ऑप्शन पे। अब यहाँ पे आप सारी जानकारी को जो है चेक कर लेंगे जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए जयपुर और रीजन और लखनऊ रीजन का भी यहाँ पे अलग से दे दिया गया है। तो आप लखनऊ रीजन, जयपुर दोनों में से जहाँ चाहे वहाँ आवेदन दे सकते हैं। आप किसी भी राज्य से आते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको जो डिक्लेयर करना है, अब यहाँ पे चीज लिखा गया है when uploading certificate for course like diploma, UG, PG, BEd, the PDF file should be content mark list for all the year along with the course certificate in multiple pages। मतलब क्या कि आपको जो पीडीएफ बना के यहाँ पे जो है मार्क्स लिस्ट आपको जो है यहाँ पे क्या करना है, ऑल ईयर का जो है आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट जो है मल्टीपल पेजेस बना के आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पे एक बार देख लेंगे, इन्होंने वीडियो भी बनाया हुआ है कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो आप जब इस पेज पे आएंगे तो आप फॉर्म यहाँ पे भरने से पहले वीडियो को भी आप जरूर चेक कर लेंगे। इसको डिक्लेयर करेंगे, प्रोसेस टू अप्लाई पे क्लिक करेंगे, सीधे वाला पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लिक here for registration का, आप इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे अपना ईमेल आईडी लिखेंगे, दोबारा ईमेल आईडी को कंफर्म करेंगे, कैप्चा कोड को जैसे से लिखा हुआ है वैसे वैसे लिखेंगे और कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो है ना इस प्रकार से इंटर न्यू पासवर्ड, मतलब क्या कि आपको एक पासवर्ड बनाना है। अब देखिए यहाँ पे बोला गया कि OTP sent your register email ID, यानी आपके मोबाइल पे एक ओटीपी भी भेज दिया गया है। तो आप क्या करेंगे, इस कैप्चा कोड को भरेंगे और ईमेल पे जो ओटीपी प्राप्त हुआ उसको यहाँ लिखेंगे। फिर एक नया पासवर्ड इन दोनों बॉक्सों में बना लेंगे, सेम पासवर्ड जो ऊपर लिखेंगे वो यहाँ नीचे भी सेम पासवर्ड लिखेंगे। जब भी फ्यूचर में लॉग इन करना होगा ना तो आप इसी जो है पासवर्ड से लॉग इन करेंगे। यहाँ एग्जाम्पल दिया X Y Z at the rate दो चार छह, या मान लीजिए आपका नाम राजू है तो R A G at the rate one two three four five, ऐसे भी आप पासवर्ड बना सकते हैं। तो आप ओटीपी को लिखिए, कैप्चा कोड को भरिए, पासवर्ड क्रिएट करिए और सेव पासवर्ड पे क्लिक करिए। अब अगले स्टेप में आपका जो है यहाँ पे सक्सेसफुली आपका यूजर बन जाएगा। आपका इस प्रकार से जो है आ जाएगा। यहाँ पे बोला जाता है कि आपका रजिस्टर ईमेल आईडी पे यूजर पासवर्ड जो है सब चीज जानकारी दे दिया गया है, आपको एसएमएस भी भेज दिया गया है। आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करेंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ पे ईमेल आईडी लिखेंगे, जो भी अपने ईमेल आईडी बनाया, जो अपने पासवर्ड बनाया वो पासवर्ड लिखेंगे, कैप्चा कोड भरेंगे, लॉग इन करेंगे। लॉग इन करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे अपना पूरा नाम लिखेंगे, यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखेंगे, यहाँ से डेट ऑफ बर्थ का चॉइस करना, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। कैलेंडर ओपन करेंगे, यहाँ पे पहले आपको जो है ईयर को कंफर्म करना होगा, किस ईयर में आपका डेट ऑफ बर्थ है, इस प्रकार से। फिर आपको जो है मंथ आएगा, फिर आपको डेट आपको चूज कर लेना है। फिर यहाँ पे पूछ रहा है कि are you ex NVS या superintendent government school teacher या dependent of NVS employee who died in harness. तो आप यहाँ पे अगर इस प्रकार कैंडिडेट्स हैं इसमें से कोई भी, तो आप यस करेंगे वरना नो करेंगे। अपना आधार नंबर का बारह डिजिट नंबर लिखेंगे, यहाँ पे भी कैप्चा कोड भरेंगे और सेव करेंगे। सेव करते हैं इस प्रकार से आएगा। आपको कंफर्म करना कि हाँ ये जो भी जानकारी है करेक्ट है, इस तरह से ठीक कर देंगे। अगर गलती है तो मॉडिफाई करेगा, नहीं तो यहाँ पे कंफर्म कर देना है। कंफर्म करते हैं यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर टीचर, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिले, इस पे क्लिक करेंगे। अब आपको रीजन बताना है जयपुर, जयपुर से यहाँ पर आवेदन करें तो जयपुर आएगा। आप बताइए कि कौन से टीचर के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, यहाँ पे सभी टीचर का जो है लिस्ट आ जाएगा। हिंदी, हिस्ट्री, मैथ जो भी है, पीजीटी, टीजीटी सभी विषय का आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो जो भी आप टीचर बनना चाहते हैं, जिसके भी आप एलिजिबल हैं, वो आप यहाँ से सिंपली चूज कर लेंगे। फिर आपके सेव कर देना है। अब सेव करते हैं, यहाँ पे आपको देखिए इतने सारे स्टेप को कंप्लीट करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे चॉइस ऑफ प्लेस, फिर यहाँ पे पर्सनल, फिर documents upload, signature upload, qualification experience, फिर उसका सर्टिफिकेट अपलोड, फिर फाइनल कंफर्मेशन। अब यहाँ पे आपको चॉइस करना है कि you must select at least one choice of state for the posting. अगर आपका जॉब होता है तो इन तीनों में से कहाँ आप जो है ज्वाइन करना प्रेफर करेंगे, आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर लीजिएगा। क्योंकि ये जो रीजन है, जयपुर रीजन है, इसके अंतर्गत तीन ही जो है यहाँ पे राज्य आते हैं, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान। तो अगर आप लखनऊ रीजन से आवेदन करेंगे तो उसके अंतर्गत जो भी रीजन होगा आपको देखने को मिलेगा। तो लखनऊ रीजन का भी अगर बोलिएगा तो हम अलग से वीडियो ला देंगे उसके ऊपर कैसे फॉर्म को भरना है। हालांकि वो दो तारीख से आवेदन होगा, दो जून से। तो आप यहाँ पे देख लेंगे। और ये पूछ रहा है कि Are you ready to work other region, अगर आप जयपुर रीजन से नहीं आ, मतलब रेडी हैं आवेदन करने के लिए तो आप अदर से भी आप यहाँ पे जा सकते हैं, तो आप यहाँ पे यस कर दीजिएगा और फिर आपको सेव कर देना है। अब यहाँ पे आपको अपना जो है यहाँ पे फादर्स नेम, यहाँ पे जेंडर बताना है, फिर आपका मोबाइल नंबर यहाँ शो होता है, फिर दूसरा मोबाइल नंबर देना चाहते दीजिए, और ये ऑप्शनल है, हालांकि छोड़ भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, देना चाहते दीजिए वरना इसे छोड़ दीजिएगा। यहाँ अपना कैटेगरी बताएंगे, अनरिजर्व है, S C S T OBC सब कैटेगरी आपको देखने को मिलेगा। ईडब्ल्यूएस यहाँ पे नहीं मिलेगा देखने को। आपका एक्स सर्विसमैन है, विकलांग चालीस परसेंट से अधिक है तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। यहाँ पे आप विकलांगता के बारे में बताएंगे, फिर आ, नहीं है तो नो कर दीजिएगा इस तरह से। इसकी वजह से if you are married is your spouse working in Jawahar Navodaya Vidyalaya, अगर आप मैरिड हैं और आपकी जो आ, मतलब आपकी मैरिड जो वाइफ है या जो भी है आ, आपके जीवन साथी ऑलरेडी काम करे जवाहर नवोदय में तो यस करेंगे, उनके बारे में बताएंगे, नहीं तो यहाँ पे नो कर देंगे। आपका होम डिस्ट्रिक्ट कहाँ है, कहाँ से आप बिलोंग कर रहे हैं, ये आपको बताना है। अपना proper address, correspondence, pin code के साथ, स्टेट पिन कोड सब चीज मेंशन करके अच्छे से प्रॉपर एड्रेस लिखिएगा। मान लीजिए आपका गाँव विलेज रामपुर है तो रामपुर यहाँ लिख दीजिएंगे, फिर थाना मान लीजिए रामपुर है तो रामपुर आप यहाँ लिख देंगे, फिर यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लिखेंगे, फिर यहाँ पे जो है स्टेट लिखेंगे, फिर यहाँ पे पिन कोड लिखेंगे। तो आप लिखिएगा प्रॉपर जो भी आपका स्टेट का नाम है, पिन कोड का नाम, पिन कोड है, डिस्ट्रिक्ट का नाम है, प्रॉपर एड्रेस लिखना है, फिर आपको सेव करना है। अब यहाँ पे आपको फोटोग्राफ अपलोड करनी है तो आपका फाइल साइज जो है साठ के बी से कम होना चाहिए जेपीजी में। यहाँ पे आप फाइल को चूज करके अपलोड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे चूज करते ही अपलोड आपका हो जाएगा। फाइल साइज दिया है एक सौ पचास बाई एक सौ सत्तर रेजोल्यूशन का, इसीलिए अपलोड हो जाएगा जेपीजी फॉर्मेट में। उसके बाद अपलोड पे क्लिक करेंगे, अपलोड हो जाएगा। फोटो अपलोड करने के बाद से आपको जो सिग्नेचर अपलोड करना है उसी तरह से आप सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करेंगे। रेजोल्यूशन यहाँ दिया हुआ है, फाइल साइज मैक्सिमम दिया हुआ है, आप यहाँ चूज करके अपलोड करेंगे। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद से देखिए यहाँ पे सारा चीज जो है इस तरह से ग्रीन टिक हो जाता है, मतलब इतने सारे आप स्टेप कंप्लीट कर चुके हैं। अब यहाँ पे आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस बताना है। तो आपने क्वालिफिकेशन बारी बारी से ऐड करना है। पहले आप जो है दसवीं को ऐड करेंगे, फिर आपको जो है अंडर ग्रेजुएशन का यहाँ पे मतलब ग्रेजुएशन का डिग्री जो है आपको बताना है। और आपका फोर ईयर इंटीग्रेटेड वाला डिग्री है तो आप ये चूज करेंगे। पीजी की है तो पीजी, फिर आप नेट कर रखे हैं तो नेट, बीएड कर रहे हैं बीएड। इसके अलावा आपको पास कोई teaching एक्सपीरियंस है गवर्नमेंट रेसिडेंशियल स्कूल में या government recognise non residential school में, तो ये सब आपको जो है अपने अकॉर्डिंग बारी बारी से क्या करना है, ऐड करना है। जैसे हम यहाँ पे पहले क्या करेंगे, मैट्रिक के बारे में ऐड करेंगे। मैट्रिक में आपका कितना मार्क्स मिला हुआ है, इस तरह से आप क्या करेंगे, पहले मैट्रिक के बारे में आप बता देंगे, पासिंग ईयर बता देंगे आपने मैट्रिक का पास किया, यहाँ पे सेव कर देंगे। मैट्रिक देखिए यहाँ पे ऐड हो गया। फिर हम क्या करेंगे, ग्रेजुएशन के बारे में ऐड करेंगे। ग्रेजुएशन का जो यहाँ पे आपने क्या कर रखा, बीए इंग्लिश, बीएससी मैथ या बीकॉम या बीपीएडी, जो भी आपने कोर्स का नाम यहाँ लिखना है। अगर आपने मान लीजिए बीए हिंदी कर रखा है तो आप यहाँ पे बीए हिंदी लिखेंगे, आपने हिंदी से कर रखा हुआ है। कितना ऑब्टेंड था आपका मार्क्स यहाँ पे आपको जो है बता देना है। इसकी बस आपका जो यहाँ पे percentage of marks in main subject, यानी जो जिस भी पद के लिए फॉर्म भर रहे हैं उसमें कितना परसेंट आपको मिला हुआ है वो मार्क्स आपको बताना है। फिर पासिंग ईयर बताना है आपका, जो भी पासिंग ईयर रहा है, फिर इसको भी सेव कर देंगे। ये भी देखिए डाटा सेव हो गया।
इसके बाद आपको जो है दूसरा यहाँ पे ऐड करना है, अगर आपने इसके बाद बीएड कर रखा है तो बीएड चूज करेंगे, बीएड की जानकारी ऐड करेंगे, फिर आप एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस, तो ऐसे आपको क्या करना है, बारी बारी से जो है सभी क्वालिफिकेशन को ऐड कर लेना है और क्वालिफिकेशन एंट्री कंप्लीट आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब अगले स्टेप में यहाँ पे आपको बताना है कोर्स या सर्टिफिकेट। तो जो जो आपने यहाँ पे कोर्स ऐड किया, सर्टिफिकेट ऐड किया, उसके बारे में आपको अपलोड करना है डॉक्यूमेंट्स को पीडीएफ में अपलोड करना है। यहाँ पे द मैक्सिमम जो साइज होना चाहिए 800 केबी से कम होना चाहिए पीडीएफ में। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बोला when you upload mark list make sure that PDF file content detail marks list all years. मतलब क्या, अगर आप मैट्रिक में जितना भी आपके मार्कशीट है उसको आप यहाँ पे एक फाइल पीडीएफ बना के आठ सौ केबी से कम अटैच करके अपलोड कर देंगे। फिर आपको यूजी का मतलब ग्रेजुएशन का, तो ग्रेजुएशन जब आप ऐड करेंगे ना तो सभी सेमेस्टर को जो है मार्कशीट को एक पीडीएफ बना लेंगे और उसको आप यहाँ पे चूज करके अपलोड कर देंगे। इसी तरह से आप पीजी का भी, फिर बीएड का भी, तो मार्कशीट ही सिर्फ आपको यहाँ पे अपलोड करना है। जैसे जैसे अपलोड कर देंगे ये सब जो है ठीक होते चला जाएगा। फिर आपको यहाँ पे जो है सर्टिफिकेट अपलोड कंप्लीट हो जाएगा आपका। अब अगले स्टेप में आपको फाइनल कंफर्मेशन वाला पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप सभी जानकारी को वेरीफाई करिए कि जो भी आपने यहाँ पे जानकारी दी है सब चीज सही है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप उसे डैशबोर्ड पे जाकर सुधारेंगे, या जो भी आपको गलती लग रहा है उसमें आप change qualification, change upload certificate का ऑप्शन मिलेगा, आप सुधारेंगे। नहीं गलती है तो इसको डिक्लेयर करेंगे, कंफर्म पे क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म जो है फाइनल सबमिट हो जाएगा। और उसके बाद से आपको जो है प्रिंट आउट निकाल के अपने पास जो हार्ड कॉपी सुरक्षित रख लेनी है। इसके बाद का आगे का प्रोसेस आपको नहीं करना, आपको वेट करना है कि कब आपका जो है इंटरव्यू का कॉल लेटर आपको आएगा। जिसे इंटरव्यू का कॉल लेटर आएगा फ्रेंड्स, आप जो है इंटरव्यू में अपीयर होंगे, उसके बाद आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट यहाँ पे जारी हो जाएगा। अब आपको देखना है कि मेरा कब जो है फाइनल मार्क्स मतलब रिजल्ट आता है या कब हम जो है क्वालिफाइड होते हैं इसमें, या कब हमारा जो है शॉर्ट लिस्ट होता है फॉर्म। तो आप यहाँ पे इनके जो जयपुर का Official Website है, जयपुर क्षेत्र का नवोदय वाला, वहां पे आप जो है विजिट करते रहेंगे लगातार। आपको यहीं पे अपडेट जो भी होगा आपको देखने को मिलेगा। आपको इस वाले सेक्शन में देखने को मिल जाएगा लेटेस्ट सर्कुलर में, या आप जैसे ही वेबसाइट ओपन करेंगे तो ऑटोमेटिक ये वाला जो पॉपअप है ना, ये वाला ऑटोमेटिक जो आपका ओपन हो जाएगा। या आपको रिक्रूटमेंट वाले पेज पे चले जाना है, नोटिफिकेशन वैकेंसीज का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पे भी जाके जो है सभी चीजों को आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे सारी जानकारी आपको जो है देखने को मिल जाता है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, comment है, आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। फ्रेंड्स मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।